चंदल पे टोल टैक्स में बचाने की चक्कर में घर के मुख्याने ही अपनी पूरे परिवार को हस्ता खिलते अपनी ही आखों के सामने तेज गहरे पानी में डूबते हुए देखा लेकिन पानी के तेज बहाओ के आगे अनबरतों तैर कर अपनी जान बचा पाया लेकिन खिरकार चार लाशों को अब तक निकाला जा चुका है हादसे के बाद परिवार वर रिष्टेदारों का रो रो कर बुरा हाल है इन दिनों आफ़त की बारिश से लोगों का जीना मुहाल हो चला है बेथाशा बारिश से गंगा के बढ़ते जलस्तर की वज़े से नदी नाल रहे थे कि इसी दोरान रास्ते में टोल टाक्स की चंद रूपे बचाने की चक्कर में माजिक वाहन को गाउं की ओर निकाल दिया सडकों पर बेधाशा पानी चल रहा था अनवर ने माजिक को पानी में ही चलाना शुरू कर दिया थोड़ी दूरी पर नदी की रास्ते पर म पुलिस वगोता खोर ने कडी मशकत के बाद गाढ़ लाशों को बाहर निकाल लिया हे एक ही परिवार के चार लोगों की मौत से पूरा परिवार सदमे में है साथी पूरे इलाके को गहरा सदमा भी पहुंचा है यह अपनी बेहन के यह प्रेनी वहां कुछ आम आम दिया उन्होंने उसके बाइब तो इन्होंने टॉल टेक्स बचाने के खादिर इन्होंने को ट्रे की साड़ गाड़ी डाल दी वहां एक नहर भी पड़ती है और रप्टा भी है और कुछ गहरा है जिसके वज़ा से जो है पानी और नहर का पानी बिलकुत सेम एक जैसा हो रहा था उसमें रूड नजर नहीं आया यह आईडिया और अंदादे के इसाब्ते चलते रहें गाड़ी ने एक सैड लिया और सैड में गाड़ी जाते जाती है वह उसने थोड़ा सा पलता लिया पानी में गाड़ी बैठ जिसके वज़ा से यहादसा हुआ है और फिर उसके बाद जो है इन्होंने अपने बीबी को निकालने में काम्याब हुए हैं जो के दम तोड चुपी थी फिर उसके बाद बेहन जो है वो मिली उसने जो है डाला पकड़ा रखा ता जिसके वाधे से वो मिल गई लेकिन एक सबस्क्राइब करें जनरत एक्सप्रेस को और पाए अपने शेहर की खबरें सबसे पहले अपने अपने शेहर की खबरें